Hello students, welcome back To My Channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर 41 साइंस सब्जेक्ट की है बेटा, 9th class की है, ठीक है। इंग्लिश मीडियम के लिए है और 7 अक्टूबर की है बेटा ये, जिसमें हम चैप्टर पढ़ रहे हैं अपना force and laws of motion, जिसमें आज पढ़ेंगे हम थर्ड लॉ ऑफ मोशन, ठीक है। तो हम सेकंड लॉ और फर्स्ट लॉ पढ़ चुके हैं, जिसमें हमने फर्स्ट में पढ़ा था कि हर ऑब्जेक्ट क्या अपोज करता है किसी भी टाइप के चेंजेस को अपनी स्टेट में, और दूसरे में हमने पढ़ा था कि हम फोर्स की क्वांटिटी को कैसे मेजर कर सकते हैं जो हम अप्लाई करते हैं किसी ऑब्जेक्ट पर। आज हम पढ़ेंगे थर्ड लॉ ऑफ मोशन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जिज्ञासा से ज्ञान क्या पूछ रहा है? जिज्ञासा दीदी, you told me that the force always exist in pairs that work in opposite direction on two different objects, but why is it so? तो अब वो बोल रहा है कि दीदी आपने बोला था कि फोर्स जो है हमेशा पेयर में लगता है, मतलब कि दो फोर्स एक साथ लगते हैं जो कि अपोजिट होते हैं एक दूसरे से, ठीक है, और अलग-अलग ऑब्जेक्ट पर होते हैं। तो बट ये ऐसा क्यों होता है? तो ज्ञान, it is true that force always exist in pair. तो ज्ञान ये बात सच है कि फोर्स क्या होता है, हमेशा पेयर में एग्जिस्ट करता है, बोथ अपोजिट ईच अदर, और दोनों ही अपोज करते हैं एक दूसरे को। This is an accordance with the third law of motion, और ये ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो थर्ड लॉ ऑफ मोशन है वो यही कहता है, ठीक है। According to third law of motion, when one object exert force on another object, the second object also exert a force back on the first object. मतलब कि जब एक ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट पर फोर्स लगाता है तो दूसरा ऑब्जेक्ट भी पहले ऑब्जेक्ट पर फोर्स लगाता है, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में। इसकी डायरेक्शन इधर थी और इस वाले ने इस साइड लगाया, तो दोनों क्या हो गए, अपोजिट डायरेक्शन में हो गए, लेकिन इक्वल फोर्स होते हैं वो, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है, कोई भी चेंजेस आ पाता है उनके अंदर। First force is called action, तो फर्स्ट फोर्स जो होता है बेटा उसको एक्शन बोला जाता है। Second force is called reaction, तो दूसरा फोर्स बोला जाता है रिएक्शन, मतलब कि रिएक्शन। जैसे कि कोई तुम्हारे थप्पड़ मार दे बेटा तो तुम्हें गुस्सा आएगा, तुम क्या करोगे, उसको थप्पड़ मारोगे, तो ये तुम्हारी रिएक्शन थी, उसने एक्शन किया और तुमने रिएक्शन दिखाई, ठीक है। When we kick a football we apply action force on it. जब हम क्या करते हैं, किक मतलब कि पैर मारते हैं या किक मारते हैं फुटबॉल पर, तो क्या होता है, on it due to which it moves away, तो ये फुटबॉल क्या होती है, दूर चली जाती है, लेकिन but at the same time the football also apply same force on our foot due to which we may hurt और फील पेन। तो उसी टाइम पर जब हम उसको फोर्स लगा रहे थे, उसी टाइम पर उस मतलब कि टू द पॉइंट टाइम पर फुटबॉल भी हमारे ऊपर बल लगाती है और आगे चली जाती है वो, तो उसकी वजह से हमारे पैर पर हमें महसूस होता है कोई हर्ट, मतलब दर्द महसूस होता है, फील होता है कि हाँ हमारे पैर पर कुछ टच हुआ है, ठीक है।
ये होता है एक्शन का रिएक्शन और थर्ड लॉ के अकॉर्डिंग। तो थर्ड लॉ ऑफ मोशन में क्या हुआ, to every action there is an equal and opposite reaction and they act on the two different bodies. और ये बेटा टू डिफरेंट बॉडीज़ पर एक्ट करता है, जैसे कि ये ऑब्जेक्ट अलग है, ये अलग है, इसने इस पर लगाया है और ये इस पर लगाता है, तो अलग-अलग ऑब्जेक्ट पर लगा। लेकिन हमने जो अब से पहले पढ़ा था वो क्या पढ़ा था, दो मैन एक ऑब्जेक्ट पर फोर्स लगा रहे हैं अपोजिट डायरेक्शन में, तो ये तो अलग था, तो यहाँ पर हम नेट फोर्स निकालते थे, ठीक है, और नेट फोर्स क्या हो जाता था, जीरो। लेकिन यहाँ पर नेट फोर्स जीरो नहीं होगा, क्यों? क्योंकि ये इस पर लगा रहा है और ये इस पर लगा रहा है, अलग-अलग ऑब्जेक्ट है, लेकिन यहाँ पर ये सिंगल ऑब्जेक्ट था, इसलिए हमने नेट फोर्स निकाला था जो कि हमारा जीरो हो गया था बैलेंस होके। ओके, अब यहाँ पर एग्जाम्पल दिया बेटा, let us consider two spring balance A and B connected together as shown in the figure. The upper end of the spring balance A to a fixed end on a table और वॉल। तो एक एंड को हमने यहाँ पर फिक्स कर दिया, ठीक है। Keep them horizontally and pull the upper end of the spring balance by, मतलब कि बी बाय हैंड। तो जो दूसरे वाले स्प्रिंग का अपर हैंड था उसको हमने अपने हाथ से खींचा और एक अपर हैंड हमने यहाँ पर बांध दिया, और जो उसके नीचे के पार्ट थे बेटा उन दोनों को आपस में अटैच कर दिया। तो तुम देख रहे हो कि क्या कर रहे हैं, ये इसको इस तरफ खींच रहा है, ठीक है, ये वाला जो हैंड है ये इसको इस तरफ खींच रहा है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, ये इसको भी खींच रहा है, ये वाला स्प्रिंग। अब ये इसको खींच रहा है तो ये भी तो इसको खींचेगा, तो ये वाला भी इसको खींचता है अपनी तरफ, जिसकी वजह से देखो दोनों के जो ब्राउन पार्ट है वो बाहर आ जाते हैं, ठीक है। और दोनों की रीडिंग देखोगे बेटा यहाँ पर इक्वल पाएंगे, तो इससे हमें पता चलता है जितना फोर्स इसने लगाया इसने भी उल्टा इस पर इतना ही फोर्स लगा दिया, ठीक है। तो every action there is a equal and opposite reaction, okay, और अपोजिट डायरेक्शन में लगा हुआ है बेटा ये। तो we notice that the reading, we notice that the reading of force या weight in the both balance is the same but opposite in the direction. दोनों एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में। In this setup the amount of action force applied by A on B is equal to the reaction of force applied B on A. मतलब कि जितना ए ने बी पर लगाया उतना ही बी ने ए पर लगाया है, ये हमने नोटिस किया है, ठीक है, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में। अब बेटा इसके यूजेज क्या हैं जो हम थर्ड लॉ ऑफ मोशन पढ़ रहे हैं डेली लाइफ में। Some uses of third law of motion in our daily life. Get harmed when player collide each other in the game. तो जब गेम खेलते हैं बेटा तो दो प्लेयर एक दूसरे से टकरा जाते तो उनको चोट लग जाती है, ठीक है। तो ये इसी वजह से होता है कि एक आ रहा था उसकी तरफ फोर्स लगा, उसमें कुछ फोर्स था, उसने उसको धक्का लगा, तो इसकी वजह से इस पर भी लगा, तो दोनों में चोट लग जाती है। Can be able to walk on a path, और इसी की सहायता से हम मूव कर पाते हैं पाथ पर। जैसे देखो ये पैर है, इसने क्या किया बेटा, इसने इस पर फर्श पर बल लगाया, ठीक है, और या फिर तुम कहो इस तरीके से बल लगा हुआ है यहाँ पर, देखो ये क्या कर रही है, ये ऐसे बैकवर्ड फोर्स लगा रही है इसको। अब ये बैकवर्ड फोर्स लगा रही है तो ये क्या करेगा, ये फर्श भी इस पर अपवर्ड फोर्स लगाएगा, जिसकी वजह से उसका पैर ऊपर की तरफ उठ जाएगा और आगे बढ़ जाएगा। ये प्रोसेस बार-बार रिपीट होती रहेगी और हम आगे की तरफ बढ़ते रहेंगे, ठीक है।
थर्ड है बेटा recoil, recoiling of the gun when bullet is fired from it. तो रिकॉइलिंग मतलब क्या होता है, जैसे कि बुलेट इससे फायर्ड हुई तो बुलेट भी इस पर क्या करेगी, एक फोर्स लगाएगी, जिसकी वजह से ये जो राइफल है बेटा वो क्या करेगी, पीछे की तरफ गन, गन जो है वो पीछे की तरफ एक झटका महसूस करेगी, ठीक है, जर्क एकदम से। नेक्स्ट है फोर्थ बेटा, moving of a rocket in forward direction on ignition. तो बेटा देखो जो फ्यूल होता है वो फ्यूल क्या करता है, जो इसमें फ्यूल होता है वो जलता है तो इसमें नीचे की तरफ फोर्स लगाता है, जिसकी वजह से ये भी नीचे से क्या होता है ऊपर की तरफ इस पर फोर्स लगता है और ये ऊपर की तरफ उड़ जाता है, क्योंकि वो नीचे की तरफ जो फोर्स लग रहा था वो इतने प्रेशर से लग रहा था कि नीचे से भी उतनी ही प्रेशर से फोर्स लगा और ये ऊपर उठ गया झटके में, ठीक है। नेक्स्ट है बेटा boat moves backward when the sailor jump in forward direction. तो बोट जो है बेटा वो मूव्स कर जाती है पीछे, जैसे ही सेलर क्या करता है आगे की तरफ बढ़ता है तो इसकी वजह से आगे बढ़ने के लिए उसे क्या करना पड़ेगा, वो पिछले पैर से इस पर क्या करता है, बोट पर पीछे की तरफ मतलब कि फोर्स लगाता है, ठीक है। तो इसकी वजह से ये फोर्स लगाने की वजह से ये पीछे की तरफ चली जाती है। अब ये पीछे की तरफ जाती है तो ये भी अपने वापस से फोर्स लगाएगी इस पर, तो जिसकी वजह से नाविक क्या होता है बेटा वो आगे की तरफ बढ़ जाता है सेलर, ठीक है। ऐसे ही बेटा आप देखो बाउंसिंग बैक, ऐसे ही क्या है bouncing back of the player by the trampoline when he jump on it. तो जब बाउंसिंग बैक होता है, देखो यहाँ पर इस, ये इस पर कूदा, अब ये इस पर कूदा तो ये भी इस पर फोर्स लगाएगा, जिसकी वजह से देखो ये ऊपर की तरफ उछल गया, ठीक है। ये होती है bouncing back of a player by trampoline when he jump. Third law of motion इसमें भी लगा हुआ है। फिर the ball gets reflected back when he hit it on, when he, when we hit it to the wall. मतलब कि जब भी हम कोई बॉल को एक दीवार से टक्कर, अ, टकराते हैं तो क्या करती है वो बॉल दोबारा से वापस आ जाती है उसी डायरेक्शन में। तो ये क्यों होती है, क्योंकि एक्शन का रिएक्शन देती है, ठीक है। बॉल भी उस पर फोर्स लगाती है। तो इस तरीके से ये एक्शन और रिएक्शन चलता है डेली लाइफ में भी, ठीक है। अब इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं बेटा। फर्स्ट क्या है, write third law of motion. तो थर्ड लॉ ऑफ मोशन बेटा क्या होता है, हमने अभी पढ़ा ऊपर, तो ये हमारा था थर्ड लॉ ऑफ मोशन। यहाँ से लिखोगे according to third law of motion when an object exert a force on an another object, the second object also exert a force back on the first object. These two oppos-, these two opposing force are equal in magnitude but opposite in direction. First for-, first force is called action and second force is called reaction. यहाँ तक आप लिख दोगे ये, ठीक है, यहाँ से लेकर ये, ये आपको सारा लिख देना है। अब बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है shall we ever be able to write, मतलब कि क्या हम कभी भी ऐसा संभव हो पाता कि हम लिख पाते, if the force we apply on the pen is not reverted back. अगर जो हमने फोर्स अप्लाई किया है पेन पर वो वापस से पेपर के द्वारा भी फोर्स अप्लाई नहीं होता तो क्या हम लिख पाते? तो बेटा हम नहीं लिख पाते अगर पेपर भी फोर्स नहीं लगाता पेन के ऊपर, ठीक है। तो आप कैसे लिखोगे, कि when a sailor fire a bullet from the, sorry, इसका आप क्या लिखोगे बेटा, इसका लिखोगे we shall never be able to write if the force we applied on a pen is not reverted back by the paper. मतलब कि हम कभी भी नहीं लिख पाते अगर ये फोर्स है जो वो दोबारा से रिवर्टेड बैक नहीं किया जाता पेपर के द्वारा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा, why does a soldier hold rifle on his shoulder before firing bullet from it. तो बुलेट को फायर करने से पहले वो अपने कंधे पर क्यों सटा लेता है इसको, राइफल को? तो बेटा हमने अभी जाना क्यों। When a soldier fire a bullet from his from the rifle then as rifle put a force on the bullet. अब राइफल ने क्या किया, बुलेट पर फोर्स किया, जिसकी वजह से क्या हुआ, due to which bullet comes outside, जिसकी वजह से जो बुलेट थी बेटा वो आउट मतलब कि बाहर आ गई फ्रॉम द राइफल से। अब राइफल से वो बाहर आई तो राइफल पर वो भी तो अपना फोर्स लगाएगी। Then in in reaction bullet also applies equal force in opposite direction, मतलब कि गन से बाहर निकली तो ये बुलेट पर फोर्स लगाएगी, जिसकी वजह से क्या होगी, जो मतलब कि सॉरी राइफल पर फोर्स लगाएगी, राइफल पीछे की तरफ एक जर्क महसूस करेगी, ठीक है। Equal force in opposite direction that is on the rifle due to which rifle feel jerk in backward direction, जिसकी वजह से राइफल क्या होगी, पीछे की तरफ झटका महसूस करेगी और साथ में क्या सोल्जर भी झटका महसूस करेगा। तो to bear this jerk soldier hold the rifle on his shoulder before firing the bullet. तो इस झटके को सहन करने के लिए वो अपने कंधे से उसको सटा लेता है, ठीक है, ताकि उसको वो रोक सके। ओके, तो ये लिख दोगे आप इसमें। अब लास्ट क्वेश्चन क्या है बेटा, explain the process of walking with the help of the Newton's. अब बेटा ये भी एक, write three uses of the three laws of motion in our daily life. तो बेटा एक क्या है, we are able to write on paper, तो इसी की वजह से है, ठीक है। और दूसरा, the ball get reflected back when it hit it on hit it to the wall, या फिर ये लिखोगे the boat moves backward when sailor jump in forward direction. और बेटा ये वाला कि can be able to walk on a path, हम रास्ते पर चल भी इसी के कारण पाते हैं। दूसरा, recoiling of gun when bullet is fired from it, तो रिकॉइलिंग होती है, या फिर रॉकेट ऊपर तभी जा पाता है जब इसमें क्या होता है, थर्ड लॉ ऑफ मोशन लगता है। तो moving of a rocket in forward direction on ignition. तो इनमें से कोई भी तीन चार लिख दोगे, ये डेली लाइफ के हैं एग्जाम्पल इसके। ओके, अब नेक्स्ट क्या है बेटा, explain the process of walking with the help of Newton's third law of motion. तो एक्सप्लेन करना है बेटा कि हम कैसे चल पाते हैं Newton third law of motion की हेल्प से। When we apply a force, when we apply a force in backward direction on a road, जब हम रोड पर बैकवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगाते हैं, ठीक है, ये रोड है, हम इस पर इस तरीके से फोर्स लगाते हैं, ठीक है, पैर से पीछे की तरफ, तो क्या करता है, ये भी इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन लगाता है, ऊपर की तरफ फोर्स लगाएगा, जिसकी वजह से हमारा पैर ऊपर उठ जाता है और आगे की तरफ बढ़ जाता है, ठीक है। तो इसको लिखोगे कैसे बेटा, when we applied a force in backward direction on a road by our foot, then according to Newton's third law Then according to Newton's third law, rod is also apply opposite force on our foot in forward direction, ठीक है, due to which our foot moves forward and this process is repeated every time, due to which we are make able to move on a road. और इस वजह से हम क्या होते हैं, एबल हो पाते हैं रोड पर चलने के लिए। तो ये थर्ड लॉ ऑफ मोशन की वजह से ऐसा पॉसिबल हो पाता है। तो ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। इस वीडियो में इतना ही बेटा, अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.